हुआ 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 है कि अख एख लेख वैलकम ठीजिक्स क्लास पिछे हमने लास्ट क्लास के अंदर एलेवन क्लास के उसमें हमने क्या कॉंटीनिय क्या था आपके जो supplementary units हैं और SI unit की आपकी advantages थी वो हमने complete कर ले थी अब हमें जो करने जाना है वो करना है कि जो हमारे large distance की होती है ठीक है जीजे उनको हम किस तरीके से measure करते हैं या फिर आपके जो small distances होती है जीजे उनको कैसे measure करते हैं ठीक है और आपको कुछ prefix होंगे उनको भी ध्यान में रखना होगा तो यह हम आज के lectures में करेंगे तो सबसे पहले आप इसके अंदर heading डालीचे कि आपको आज क्या करना है कुछ practical units करनी है ठीक है कि large distance है तो आपको इन इन units का ध्यान रखना होगा small distances की चीजे ले रहे हैं तो इन इन units के चीजे उसमें measurement के लिए use करनी होगी ठीक है जो सबसे पहले आप लिख दीछे first पहले यहां पर लिखवा दूं सम्द इंप्रेंट्थ प्रैक्टिकल यूनिट्स ठीक है तो उसमें आपकी पहले उसमें आती है आप मैक्रो कॉजम मेजर मेंट ठीक है मिसको कॉजम मेजर मेजर मेंट तो मैक्रो का मतलब होता है लाज ठीक है डिस्टेνस मेजर मेंट लाज डिस्टेंस मेजर मेंट के लिए हम इसको करते हैं पॉर पुमन मिज अच आउ वाय ao वरी लाज डिस्टेंसेज ठीक है तो लार्ज डिस्टेंसेज के लिए हम जो यूज करते हैं बिटाँ फर्स्ट है एई यू वन एई यू या फिर एई यू स्टैंड स्टैंड फोर एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट ठीक है यू तो अपनी एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट हो गई लेकिन ये कहां से कहां तक मेजर करते हैं आपको पता है ये सन है सन के चारों तरफ हमारी अर्थ क्या करती है रिवॉल्फ करती रहती है ठीक है तो जो हमारा center of sun से center of earth जैसे suppose ये sun है और ये आपकी earth उसमें है तो center of sun से center of earth तक की जो distance होती है बिटा वो क्या होती है हमारी मतब average distance जो होता है यहां से यहां तक का उसको बोला जाता है astronomical unit ठीक है तो आप ये कहोगे कि it is the average distance of the center of sun from the center of earth ठीक है इसकी value पता होनी चाहिए कि one astronomical की value होती है 1.5 into 10 raise to power 11 meter ठीक है next heading डाल लेज़े आप किसकी लिए ly यानि की light year it is light year अब light year कैसे होती है light year होती है बिटा जितना distance travel किया गया किसी भी light के द्वारा पेक्यूम में एक साल के अंदर ly का मतलब है light के द्वारा जितना distance travel किया गया एक साल के अंदर ठीक है तो यह क्या हो जाएगा it is the distance traveled by light in vacuum in one year ठीक है यह क्या हो जाएगा आपका यह हो जाएगा तो वन light year की जो value होती है वह होती है 9.46 into 10 rest to power 15 meter यह होती है 1.5 into 10 rest to power 11 meter 11 के अंदर पांच और जो वह चार और जोर तो 15 और यह यह कितने हो जाएगा 9.46 ठीक है उसके बाद third थोर्ड होती है अपनी parsec अब parsec क्या है आपकी ठीक है पार्सिक को बोला जाता है बिटा पैरा लेक्टिक सेकेंड पार्सिक को क्या बोला जाता है पैरा लेक्टिक सेकेंड तो आप one parsec का बोलोगे ध्यान देना one parsec का बोलेंगे यह ध्यान देना पहले यह figure देखो यहां है आपकी यह arc जो की one astronomical unit की है यह होती है radius यह होता है अपना theta ठीक है और यह जो radius है यह होती है one parsec यानि इसको बताना है तो one parsec आपकी पूरे circle की radius होती है ठीक है जो की arc बनाती है किसी भी circle का one astronomical unit का subtended at an theta is equal to one second ठीक है यानि की one parsec एक circle की center से वो radius होती है आपकी जो की एक arc बनाती है circle की one astronomical unit subtended है particular theta के उपर जिसकी value है one second समझ में आया तो यह कितना हो जाएगा आपका it is the radius of circle at the center of which an arc of circle one astronomical unit long subtends an angle of one second ठीक है तो यह क्या हो जाएगी आपकी one parsec हो जाएगी ठीक है अब अपने को यहां तक stop नहीं करना था अपने को क्या करना है one parsec की भी जैसे आपने इसकी value बताई है वैसे ही इसकी भी value बतानी है ठीक है तो आप लिख लीजिए इसकी value को इसकी पार्सिक किसकी एक्वल हो जाएगा 3.1 10 raise to power 16 मीटर पहले वाली 1.5 into 10 raise to power 11 मीटर दूसरी वाली 9.4 6 into 10 raise to power 15 मीटर और 3.1 into 10 raise to power 16 मीटर ठीक है अब जो main आता है अपना वो आता है relations निकालने ठीक है तो relation बिटा किसकी उसमें आता है आपको यह बताना है कि one light year में सब्सक्राइब कितनी एक्वल है यह निकालना है तो यानि की अगर ऐसे है तो आपको तो आपको यह निसमझ में आताअ इक मुछ रहा है कि वन लाइटे ऍटियर में कितने अस्ट्रोनोमिकल यूनिट इसमें उनिट तो और एसे करना है तो इसको सॉल्फ करने के लिए हमें पता है वन लाइट यह उते हैं 9.46 x 10 x 15 meter right और one astronomical unit होता बिटा आपका 1.5 x 10 x 11 meter तो अगर हमें इसमें इतने ये कितने होते हैं वो निकालना है तो one light year by one astronomical unit कर दो this divide by this करेंगे बिटा तो हमारे पास आएगा यहाँ पे 6.3 into 10 raise to power 4 तो इसका मतलब 1 light year के अंदर 6.3 into 10 raise to power 4 astronomical unit present है ऐसे भूला जाएगा अब आप से यह पूछा जाए कि 1 parsec के अंदर कितने light year में होता है ठीक है 1 light year में कितने parsec कितने उसमें होता है तो यानि कि 1 parsec पहले पता होना चाहिए कितना होता है 3.1 into 10 raise to power 16 meter राइट बिटा 1 light year कितना होता है 9.46 into 10 raise to power 15 तो अगर इसके उसमें meter में होता है ठीक है तो अगर 1 parsec by 1 light year निकाला है पार्सेक तो पूरा लिखू बिटा तो पार्सेक डिवाइड बाइड बाइड ये कर दो तो पार्सेक डिवाइड बाइड बाइड ये इसका एक वो जादा है तो इसको 31 लिख दू मैं या फिर आप चलो कर ले ना इसके जो result आएगी वो 3.26 आएगी यानि कि 1 parsec is equal to 3.26 time of the one या फिर सिद्धा लिख दो light year ठीक है तो ये इसका result आगया तो ये ध्यान में रखना बिटा किसके अंदर कितने उसमें निकालना है ठीक है तो जिससे जिसमें निकालना हो ना उसको divide कर देना ठीक है तो simple आपका ये निकल जाएगा clear है और largest पूछा जाए ना आपसे कि largest कौन सा है इन तीनों में तो आप किसका नाम लोगे light year में से और parsec में से one parsec आपका बिटा greater होता है किसे one light year से और कितने times होता है 3.26 time होता है दिख रहे ना यहां से तो इसका मतलब ही क्या है आपका जादा है और light year और astronomical में पूछा जाए तो light year जादा है ठीक है तो वो आपका हो जाएगा second आप heading डाल लीज़े इसमें बिटाँ आपको अब बताना है microcosm measurement microcosm measurement यह किसके लिए होगे बिटाँ small distances के लिए ठीक है तो यह क्या है measurement of small distances ठीक है तो small distances के measurement के लिए हम क्या करते हैं बच्चे इसमें घ्यान दो पहला आता है one micron ठीक है जिसको micro यानि की one micrometer micro में कितने होते हैं 10 raise to power minus six meter ऐसे लिख सकते हैं और छोटी unit क्या वन सकते हैं इसके अंदर one nanometer one nanometer one nanometer कितना होता है ऐसे represent किया जाता है तो 10 raise to power minus nine meter ठीक है थर्ड आपकी इसके अंदर हो सकती है one angstrom one angstrom angstrom को ऐसे denote किया जाता है angstrom में होता है 10 raise to power minus 10 meter ठीक है फॉर्थ फॉर्थ लिख लिए वन फर्मी फर्मी होता है वन फ्याम्टो मिटर या फर्मी ऐसे denote किया जाता है 10 raise to power minus 15 meter ठीक है और एक और बहुत स्मॉल एरियास के लिए जो आपका किया जाता है फॉर्थ वैरी स्मॉल एरियास उसके लिए हम कौन सी मेजरमेंट को यूज करते है वन बर्ण जो कि किसके एकवल होता है 10 raise to power minus 28 meter स्क्वार के अब आप भी सोचूंगे इसके क्यों बेटा यूनिट स्वो पुछेगा यहां पी कई कई जंगे अपने पास बर्ण में अंसर निकालना होगा तो आपको पता होना चाहिए न कि बर्ण में इतनी होते हैं पता ही नहीं तो कैसे करोगे ठीक है तो इसी तरीके से आपको यह पता होने चाहिए और तो फिर बहुत सारी उस heavy masses के अंदर आपका आता है बिटा वन टन खतम हो गई तो वन टन जो की वन मैट्रिक टन भी बोलते हैं जिसको यह होता है आपका 1000 kg के इक्वल ठीक है next है आपका 1 quintal क्योंकि question देगा तो वो अपने को पता होने चाहिए कि इसमें इतने होते हैं ठीक है next है आपका 1 slug 14.57 kg यह याद है मुझे आपको भी याद होने चाहिए 1 lb 0.4536 kg ठीक है उसके बाद अपने पास किसके इक्वल होने चाहिए आप सम टाइम के जो अपनी यूनिट्स होती है उसके लिए भी कर लीजिए ठीक है आप यहाँ लिख दीजिए some practical units of standards of time ठीक है तो कुछ units अपने जैसे definitions आते हैं उसके अंदर ठीक है टाइम के उसमें तो वो भी अपने को पता होने चाहिए first definition लिख लीजिए solar day सबसे पहली बात पिटा यह दो उसमें आती है solar year और solar day अगर है तो अर्थ की complete rotation उसके axis पे sun के अक्रोस होगी तो solar आएगा moon का करेंगे तो फिर वो आ जाएगा ठीक है lunar उसमें आ जाएगा तो यानि कि अब यह क्या हो जाएगा अपना अर्थ कर रहा है axis के about rotation तो यह क्या हो जाएगा it is time taken by earth to complete one rotation about its axis with respect to sun ठीक है और मैंने क्या बताय था solar year तो बिटा year बोले ना तो year one rotation of earth around के sun की in its orbit के उसमें यह axis में होगा है वो orbit के उसमें हो जाएगी तो it is time taken by earth to complete one revolution around the sun in its orbit ठीक है उसके बाद third सिज्ज्रेल डे यह क्या होता है विटा फिक्स्ट स्टार के उसमें अगर अपनी एक्सिस पे अर्थ रोटेट करता है विद रिस्पेक्ट टू फिक्स्टार तो उसको सिज्ज्रेल डे बोलते हैं तो it is the time taken by earth to complete one rotation about its axis with respect to a fixed star ठीक है उसके बाद आपके पास आता है यहां पर lunar month तो मैंने lunar month के बताया था month moon अगर complete करे one revolution अर्थ के उसमें उसकी orbit पे तो क्या होता है lunar month तो आप next डालेजे lunar month तो ओर्बिट के उसमें आ जाएगा यह तो it is time taken by moon to complete one revolution around the earth in its orbit तो आपको पता भी होना चाहिए विटा वैसे तो कि one lunar month जो होता है वो 273.27 27.3 days का होता है ठीक है उसके बाद आता है शेक शेक है आपकी smallest practical units of time ठीक है जिसकी value one shake की कितनी होती है विटा आपकी 10 raised to power minus 8 second होती है ठीक है फिर उसके बाद तो आपकी आगे pressure के लिए तो pressure जो है वो जैसे one bar ठीक है यह कितना होता है one bar आपका 10 raised to power 5 Pascal 10 raised to power 5 Pascal या फिर one milli bar तो one milli bar होता है आपका 10 raised to power 2 Pascal ठीक है पास्कल में खाली इतना ही होता है ठीक है उसके बाद जो इसकी pressure की next unit है आपकी one tower one tower यानि की one mm of mercury column ठीक है ऐसे भी हम इसको बता सकते हैं अब आप यहाँ पे लिख लिख लिजिए कि यह जो आप बोल रहे हो one solar year आपने इसे बोला था ठीक है तो one जिसे यह solar year आपने बोला तो one solar year कितने stradial day के equal होता है उसको भी लिख लीचे तो यहाँ पे लिख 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 लिखे हो मैं यहाँ पे लिख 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 लिखे हूं कि one solar year is equal to 366.25 stradial day ठीक है उसके बाद मैं आपको एक table show कर देती हूं जिसके अंदर आपको बहुत सारे तो यह सारी चीज़े आपको पता चल जाएगी तो मैं आपको वो टेबल शो कर देती हूं राइट देखो बच्छे यह आपके टेबल है ठीक है और इसके अंदर देखो 10 देखो वन 2 3 6 9 12 15 18 यह पॉजिटिव में है यही नेगिटिव में है तो मैंनस 1 को डैसी बोलते हैं 2 को सैंटी बोलते हैं मैंनस 3 को मिली मैंनस 6 को माइक्रो 9 को नैनो 12 को मैंनस 12 को पिको 15 को फैंटो 18 को ठीक है फिर वन को क्या बोलते है यह डैसी था वो डैका है ठीक है इसको सैंटी बोलते हैं प्लस 2 हो जाए तो हैक्टो बोलते हैं ठीक है फिर यह कीलो मेगा गीगा टैरा पैटा और एक्जा इसको 13 मत बोलना टैरा है यह ठीक है अब देखो इसके अंदर ध्यान रखना जो आपकी representation है symbols की, और सारे तो small है लेकिन 6 के बाद 18 तक, mega, giga tera, peta, exa ये capital है, ठीक है ये capital है आपकी यहां से यहां तक तो इनको ध्यान में रखना बस, ठीक है mega, giga, tera, peta, और exa, इनको आप capital रखोगे, और ये सारे small है, daca को ध्यान रखना है होता है, kilo का small k जैसे आप यूज करते हो, ठीक है और hecto का h हो जाएगा, ये n नहीं h है, ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको कर लेजेगा, और next lecture अपना ये जैसे कम्प्रीट हो गया है next आपा इसके numericals करेंगे solved और unsolved जितने रहेंगे ठीक है, जो important रहेंगे मैं उकरवाद हूँ thank you for watching this video